Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में एक रिपोर्ट आई है दिल्ली बेस्ड इंस्टीट्यूट की। इंस्टीट्यूट का नाम है इंस्टीट्यूट ऑफ परसेप्शन स्टडीज़। यहाँ पर यह बताया गया है कि आप अगर फर्स्ट अप्रैल 2020 और 28 अप्रैल 2021 का टाइम देखो तो भारत में 101 जर्नलिस्ट की मौत हुई है because of Covid 19। अगर हम बात करें ओवरऑल डेथ की तो भारत में अब तक 2,08,000 लोग मर चुके हैं, इनमें से 101 है जर्नलिस्ट। और सबसे डरा देने वाली बात यहाँ पर यह है कि इनमें से 52 डेथ्स तो हुई है सिर्फ अप्रैल के महीने में। अप्रैल 2021 देखिए बहुत ही मनहूस महीना रहा है, कई लोगों की जान यहाँ पर गई है और ऑन एवरेज भारत में हर दिन दो जर्नलिस्ट की डेथ हुई है because of Covid 19। अब मैं ये जो रिपोर्ट है ये एक्चुअली कल ही पढ़ रहा था, इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर, और आज 30 अप्रैल को एक और जर्नलिस्ट का नाम यहाँ पे ऐड हो चुका है, ये है Rohit Sardana. I am pretty sure आप लोग बचपन से इनको टीवी पे देख रहे हैं, एक बहुत ही आइकॉनिक चेहरा है in the field of journalism. और इनके देहांत पे यहाँ पे आप देखेंगे गृह मंत्री जी ने भी शोक जताया है। Pain to learn about Shri Rohit Sardana untimely demise. In him the nation has lost a brave journalist who always stood up for unbiased and fair reporting. और आप अगर इनका करियर देखो तो दो दशक तक इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाया है इन इंडियन जर्नलिज्म। 2004 में इन्होंने ज्वाइन किया था जी न्यूज़ को in the capacity of executive editor, anchor, news presenter और जो बहुत सारे हिंदी लैंग्वेज प्रोग्राम्स हैं उनको ये होस्ट करते थे। फिर उसके बाद 2017 में ये चले गए aaj tak में, और aaj tak में ये होस्ट करते थे एक शो दंगल के नाम से। ये काफ़ी फेमस शो था, डिबेट्स होते रहे यहाँ पर। और भारत सरकार ने इनको गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार से भी सम्मानित किया था। ये मैं आपको बता दूं, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है in the field of journalism. ये अवार्ड दिया जाता है by the president of India himself. इस अवार्ड की शुरुआत हुई थी 1989 में। तो किसी भी जर्नलिस्ट के करियर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है जब उनको सम्मानित किया जाता है विद दिस अवार्ड। और देखो रेटिंग्स, अवार्ड्स, ये सब अपनी जगह है। एक खास चीज़ होती है लोगों के दिल में जगह बनाना। आपसे शायद अगर कल को कोई आदमी पूछे फाइव जर्नलिस्ट के नाम बताइए, इंडियन जर्नलिस्ट, तो मोस्ट प्रॉब्ली वहाँ पे Rohit Sardana का नाम आप लेंगे ही, क्योंकि बहुत ही इनका एक, मैं क्या कहूँ, एक आइकॉनिक इनकी प्रेजेंस बन गई थी। जी न्यूज़ पे इन्होंने बहुत कंट्रीब्यूशन दिया। मैंने बचपन से लेकर बड़े होते हुए इनको टीवी पे देखा है और जेनुइनली ऐसा लग रहा है मेरे एक बचपन का एक पार्ट चला गया है, क्योंकि हमेशा गिनती के जो जर्नलिस्ट आपको टीवी पे हमेशा देखे हैं फॉर डेकेड्स, उनमें से एक नाम इनका था। और आज के टाइम में सडनली इतनी कम उम्र में इनकी डेथ हो जाना, इट इज़ एब्सोल्युटली सैड। और ना सिर्फ Rohit Sardana, एक्चुअली बाकी भी जो बहुत सारे जर्नलिस्ट की डेथ हुई है उनके बारे में भी आप अगर सोच कर देखें तो इट इज़ वेरी सैड। क्योंकि मैं आपको ये बता देता हूँ, हम लोग काफ़ी बार इंडियन सोसाइटी में जर्नलिस्ट को उतना क्रेडिट देते नहीं है जितना देना चाहिए।
ये लोग फील्ड पे रिपोर्टिंग करते हैं, ये लोग शोज़ करते हैं, चाहे पेंडेमिक हो या ना हो, लोगों को न्यूज़ डिलीवर करते हैं। क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, अगर ये लोग अपना काम नहीं करेंगे तो लोगों के पास जो प्रॉपर जानकारी है ये कभी पहुंचेगी नहीं। तो जो रिसेंट रिपोर्ट है उसको आप अगर देखें तो जो most number of deaths report करी गई है, इसमें नंबर वन पे उत्तर प्रदेश, उन्नीस डेथ्स यहाँ पे रिपोर्ट करी गई। नंबर दो पे है तेलंगाना, नंबर तीन पे है महाराष्ट्र, फिर दिल्ली यहाँ पे, फिर ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और आसाम। और जो ये जर्नलिस्ट हैं, देखिए ऑलमोस्ट हर फेमस पब्लिकेशन की तरफ से आप देखेंगे कि एक ना एक जर्नलिस्ट की डेथ हुई है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे ऑल इंडिया रेडियो की तरफ से भी एक जर्नलिस्ट है, इनकी डेथ हो गई। उसके अलावा आप अगर देखो टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से, Hindustan Times, Doordarshan, the Wire, Times of India, Dainik Jagran, the Hindu, News eighteen, Punjab Kesari, India Today. और सबसे देखिए सैड बात यहाँ पर यह भी है कि ज़्यादातर जो ये जर्नलिस्ट हैं ये काफ़ी यंग एज में मरे हैं। कई जो यहाँ पर जर्नलिस्ट हैं उन पर मैंने गूगल किया, उनकी जो एज देखी, ज़्यादातर जो इनकी एज थी ये थी तीस से लेकर चालीस के आसपास। आप अगर Rohit Sardana को ही देख लो तो उनकी एज थी फोर्टी। इस एज में एक्सपेक्ट कोई करता नहीं है कि कोई गुजर जाए, मगर मगर देखिए it is a huge tragedy. और मैं यही कह सकता हूँ ओम शांति। आ, मैं मेरी आंखें इस वक्त काफ़ी नम है क्योंकि ज़्यादा कुछ आप अभी कुछ कर नहीं सकते इसके बारे में, you know. मगर हाँ, आ, सरकार ने कुछ कदम उठाए हैं कि इनकी फैमिलीज़ को हम कैसे हेल्प कर पाएँ। एक स्कीम ओपन करी गई थी, जर्नलिस्ट वेलफेयर स्कीम। ये देखिए इसमें क्या है कि जो जर्नलिस्ट हैं, जो जिनकी मृत्यु हुई है because of Covid nineteen, उनकी फैमिलीज़ को फाइनेंशियल सपोर्ट देगी सरकार। उसके लिए जो फैमिलीज़ हैं उनको प्रोवाइड करना होगा यहाँ पर proof of working as a journalist, जिनका देहांत हुआ है वो एज ए जर्नलिस्ट काम कर रहे थे उसका प्रूफ, डेथ सर्टिफिकेट जहाँ पे लिखा है कि Covid 19 कॉम्प्लिकेशंस का यहाँ पे रोल था, और कोई भी एक प्रूफ चाहिए ऑफ इनकम सर्टिफिकेट और आईटी रिटर्न्स, और यहाँ पे उनकी जो फैमिली है उनको सपोर्ट किया जाएगा। मगर मेरा मानना यहाँ पर यह है कि आई थिंक हमको सही टाइम पर, काफ़ी अर्ली स्टेज पर जो जर्नलिस्ट हैं देश के, उनको डिक्लेयर करना चाहिए था फ्रंट लाइन वर्कर्स। ये एक्चुअली जो एडिटर्स गिल्ड है इंडिया में, इन्होंने काफ़ी बार सरकार को गुहार लगाई थी कि देखो जर्नलिस्ट फील्ड में काम करता है, बाहर निकलता है, भीड़ में जाता है, लोगों से बात करता है, उनको Covid 19 होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो उन्होंने यहाँ पर कहा था कि डिक्लेयर जर्नलिस्ट फ्रंटलाइन वर्कर्स, इनको सबसे पहले वैक्सीन दो। मगर इस पर ज़रा कुछ काम हुआ नहीं। मेरे ख्याल से हम काफ़ी जाने बचा सकते थे अगर हम जर्नलिस्ट को भी फ्रंटलाइन वर्कर यहाँ पे मान के चलते। I think a lot of lives could have been saved. मगर अभी के लिए उम्मीद यहाँ पर यही है कि सिंस अब वैक्सीनेशन सबके लिए ओपन हो चुकी है कि ओवरऑल ना सिर्फ जर्नलिस्ट की फील्ड में, वेरियस फील्ड्स में, वेरियस सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से जो डेथ की रिपोर्ट आ रही है ये कम होगी, और ओवरऑल भारत में जो ये पेंडेमिक है ये कुछ हद तक कंट्रोल में आएगा। इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.